हेलो एनिमे लवर्स, स्वागत है आपका वाइपर एनिमे एक्स्प्लेंड चैनल पर और आज हम देखेंगे अटैक ओन टाइटन सीजन 3 के एपिसोड नमबर 18 को अगर आपने पिछले एपिसोड अभी तक नहीं देखें हैं तो पहले उन्हें जरूर देख लीजिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो दोस्तो पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि लिवाई बीस्ट टाइटन पर सर्प्राइज अटैक करता है और जीक को काट कर टाइटन बौडी से बाहर निकाल लेता है लेकिन तभी काट टाइटन जीक को लेकर वहां से भागने लगता है दूसरी तरफ आर्मिन कोलोसल टाइटन का ध्यान भटकाता है जिसमें उसकी पूरी बौडी जल जाती है और पीछे से एरन बेर्थॉल्ट को काट कर टाइटन से बाहर निकाल लेता है तो अब चलिए ज पीछे किसी भारी चीज की आवाज आती है वो देखता है कि जीक काट टाइटन के उपर बैठ कर यहां आ जाता है एरन तुरंत बेर्थॉल्ट की गर्दन पर तलवार रखकर बोलता है कि अगर एक कदम भी आगे बढ़ाया तो मैं इसे मार दूंगा जीक के चहरे पर निश तुम्हारे डैट के विक्टिम्स हैं और उसने तुम्हारा ब्रेनवाश किया है वहीं एरन को भी रियालाइज होता है कि जीक कुछ-कुछ ग्रीशा जैसा दिख रहा है तभी ये देख जीक के होश उड़ जाते हैं कि लिवाई ने उसके सभी टाइटन्स को मार दिया था और वो उसके पीछे इसी तरफ आ रहा था लिवाई को आता देख जीक डर से काँपने लगता है और बोलता है कि मेरी हालत इतनी अच्छी नहीं है कि मैं टाइटन बन लिवाई से लड़ सकूँ तो हमारी लड़ाई ड्रॉ रही फिर जीक बेर्थाल्ट से माफी मांगते कोई कहता है कि मुझे माफ कर देना लेकिन यहीं तुम्हारा अंत है जीक एरन से कहता है कि एरन मैं किसी दिन फिर से लोटूंगा तुम्हें बचाने के लिए और फिर काट टाइटन जीक को लेकर वहां से भाग जाता है एरन को जीक की कोई बात समझ नहीं आई थी तब ही लिवाई आ जाता है और बोलता है कि मेरे गियर की गैस खत्म हो गई है एरन तुम जल्दी मुझे अपनी ब्लेड्स और गैस दो ताकि मैं उस बीस्ट टाइटन का पीछा कर सकूँ एरन अपना गियर निकालने लगता है लेकिन तभी उसे आर्मिन की सांसों की आवाज सुन की हिस्टोरिया के लिए लिखा था तुम इसे क्रिस्टा को दे देना इसके बाद हान जी कहती है कि मुझे तुम से धेर सारे सवाल करने है क्या तुम हमें सारे जवाब दोगे राइनर बोलता है नहीं जिस पर हान जी बोलती है कि फिर तो तुम्हें मार देना ही बहतर होग एर्विन ने सभी को टाइटन इंग्जेक्शन के बारे में बताया था एर्विन बोलता है कि इस इंग्जेक्शन से हम किसी भी टाइटन शिफ्टर की पावर चुरा सकते हैं इसके लिए हमें सबसे पहले हमारे दुश्मन को हराना होगा फिर हम उसके हाथ पैर काड़ देंगे ताकि वो टाइटन में ट्रांसफॉर्म ना हो सके इसके बाद हम हमारे किसी सोलजर को ये इंग्जेक्शन लगा कर उसे माइंडलेस टाइटन बना देंगे फिर जैसे ही वो किसी टाइटन शिफ्टर को खाएगा तो वापिस इंसान बन जाएगा और उसे टाइटन शिफ्टर की सभी पावर्स भी मिल चुकी होंगी फिर हम एक तीर से दो निशाने भी कर सकते हैं हम इस इंग्जेक्शन का यूज किसी ऐसे सोलजर पर करेंगे जो बिल्कुल बचने की हालत में ना हो इससे उसकी जान भी बच जाएगी और हमें टाइटन की पावर भी मिल जाएगी तो अगर तुम किसी टाइटन शिफ्टर को पकड़ते हो तो तुरंत कैप्टन लिवाई को बुलाना ये इंग्जेक्शन लिवाई के पास ही रहेगा और लिवाई ही डिसाइट करेगा कि ये इंग्जेक्शन कभ यूज करना है और किस पर यूज करना है और ये फ्लेश बैक यहीं पर खत्म हो जाता है हान जी बोलती है कि हमें नहीं पता, लिवाई और बाकी लोगों के हालात कैसे हैं, हम राइनर को जिन्दा रखने का रिस्क नहीं ले सकते, जीन उसे समझाता है कि अगर तुमने इसे मार दिया, तो हम टाइटन्स के बारे में कुछ नहीं जान पाएंगे, अगर हमें दुश् ना मिले, तो एक स्मोक सिगनल फायर कर देना, मैं इशारा समझ जाऊंगी, और राइनर की गरदन उड़ा दूंगी, मिकासा तुरंट एरन के पास जाती है, और देखती है कि आर्मिन की हालत बहुत बुरी थी, लेकिन वो अभी भी सांस ले रहा था, एरन लिवाई से बोल आर्मिन की जान बचा लेता है, वो दोनों देखते हैं कि काट टाइटन राइनर को अपने मूह में उठा कर वहां से भाग जाता है, ये देख जीन को खुद पर घुसा आता है, क्योंकि अगर वो नहीं बोलता तो हांजी ने राइनर को मार दिया होता, इस पर हांजी कहती ह कि तुम्हें बुरा मानने की जरूरत नहीं है वो मेरा फैसला था चलो, बाकी लोगों के पास चलते हैं इधर लिवाई एरन को इंग्जेक्शन दे ही रहा होता है कि तभी यहाँ पर फ्लॉच एर्विन को लेकर आ जाता है और कहता है कि हमारे कमांडर काफी जखमी हालत में है उनका बहुत खून बह गया है लेकिन वो अभी तक जिन्दा है कैप्टन लिवाई तुम जल्दी से इंग्जेक्शन लगा कर कमांडर को ठीक कर दो अब ये देख लिवाई एरन को इंग्जेक्शन नहीं देता के लिए वो लिवाई से भी लडने को तयार थी इधर हम वाल के उपर जीक और काट टाइटन को देखते हैं जीक राइनर से कहता है कि राइनर आज तुमारी किस्मत बहुत अच्छी थी इधर लिवाई बोलता है तुम दोनों जानते हो तुम क्या कर रहे हो और उसकी गरदन पर अपनी तलवार रख देती है लिवाई थका हुआ था और मिकासा आराम से लिवाई से इंग्जेक्शन छुड़ा सकती है लिवाई बोलता है कि एर्विन इंसानियत के लिए बहुत इंपोर्टेंट है फ्लॉज भी मिकासा को दूर हटने के लिए बोलता है इधर एर्विन रोता हुआ बोलता है कि आर्मिन भी इंसानियत को बचा सकता है ट्रोस्ट का छेद उस बोल्डर से बंद करने का आइडिया आर्मिन का ही था आर्मिन नहीं पता लगाया था कि एनी ही फीमेल टाइटन है यहां रात में आने का आइडिया भी उसी का था ताकि हमें रास्ते में कोई टाइटन ना मिले आर्मिन की वज़़े से ही हमने राइनर को ढूंडा और सिर्फ आर्मिन की वज़े से ही हमने कोलोसल टाइटन को हराया है कमांडर या मैं, हियूमैनिटी को नहीं बचा सकते हैं लेकिन आर्मिन बचा सकता है अब मिकासा लिवाई से कहती है कि इंग्जेक्शन मुझे दे दो तब फ्लोच मिकासा से बोलता है कि तुम अकेली नहीं हो, जिसने बहुत कुछ सहा है तुम जानती हो, दिवार के उस पार मेरे सभी साथ ही मारे जा चुके हैं क्योंकि ये प्लान एर्मिन का था ताकि बीस्ट टाइटन को हराया जा सके और उसके प्लान के मुताबिक सभी सोल्जर्स मारे गए जब मैंने एर्मिन को इस हालत में पाया तो मैंने सोचा कि मैं ही उसे मार दूँ लेकिन फिर मैंने लिवाई को देखा जो टाइटन्स को मार रहा था और फिर मुझे समझ आया कि अगर इन टाइटन्स को हराना है तो हमें भी एक शैतान चाहिए जो कि एर्मिन है मेरे जैसा डरपोक शायद इसलिए जिन्दा बचा है ताकि मैं एर्मिन को जिन्दा कर सकूँ इसके बाद फिलोच मिकासा पर अटेक करने भागता है और मिकासा भी उसे मारने को तयार थी लेकिन हान जी पीछे से आकर मिकासा को पकड़ लेती है यहां उनके बाकी दोस्त भी आ जाते है और उन्हें सारी सिचुएशन समझ आ जाती है कि इंग्जेक्शन एक है जिससे वो या तो अपने दोस्त आर्विन को बचा सकते है या कमांडर एरविन को इसके बाद लिवाई इंग्जेक्शन को बाहर निकालता है एरविन को लगाने के लिए हाँ जी मिकासा को समझाती है कि अगर हमने एरविन को खो दिया तो इंसानियत के लिए कोई उमीद नहीं बचेगी मिकासा रोते हुए बोलती है कि आर्मिन भी ये सब कर सकता है हांजी बोलती है कि मैं भी कई लोगों को वापिस लाना चाहती हूँ फिर हमें एक flashback दिखाया जाता है जिसमें हमें पता चलता है कि कोलोसल टाइटन के धमाके से हांजी जिन्दा कैसे बच गई थी असल में जैसे ही बेर्थॉल्ट ट्रांस्फॉर्म होता है वैसे ही हांजी का साथी मॉबलिट उसे एक कुए में धक्का दे देता है जिस कारण से हांजी तो बच जाती है और उन्हें भुला कर आगे बढ़ना होता है ये सब सुन मिकासा शान्ध हो जाती है और लिवाई एरविन को इंग्जेक्शन लगाने बढ़ता है लेकिन तभी एरण लिवाई के पैर पकड़ते हुए कहता है कि कैप्टन क्या तुम जानते हो? समुद्र क्या है? आर्मिन का ये सपना है कि उसे वाल्स के बाहर जाकर समुद्र देखना है मैं तो बस अपनी मदर की मौत का बदला लेने के लिए सभी टाइटन्स को खत्म करना चाहता हूँ लेकिन आर्मिन ऐसा नहीं है उसके सपने बहुत बड़े हैं इसके बाद लिवाई खड़े होकर बोलता है कि सभी लोग यहां से दूर चले जाओ ताकि एर्मिन टाइटन बनने के बाद बेर्थॉल्ट को छोड़ और किसी को ना खा जाए सभी यहां से दूर चले जाते हैं हां जी मिकासा को और फ्लॉच एरन को पकड़ कर यहां से ले जाते हैं अब लिवाई यहां अकेला था वो आर्मिन और एर्मिन दोनों के ड्रीम्स के बारे में सोचता है कि यह सब कैसे बच्चे हैं किसी को यह ड्रीम पूरा करना है तो किसी को वो उसे कैनी की बात भी आदाती है जिसने उसे कहा था कि इनसान को जिन्दा रहने के लिए किसी ना किसी चीज का नशा होना चाहिए इसके बाद लिवाई एर्मिन के हाथ में इंग्जेक्शन लगाने ही वाला होता है कि एर्मिन अपना हाथ जटक देता है और बोलता है लेकिन टीचर हमें कैसे पता चलेगा कि वॉल्स के बाहर कोई इंसान नहीं है ये वही सवाल था जो एर्विन ने बचपन में अपने फादर से पूछा था फिर लिवाई को याद आता है कि उसने एर्विन से कहा था कि अपने सपने को भूल जाओ और मारे जाओ जिसके लिए एर्विन भी मान गया था और उसने मुस्कुरा कर लिवाई को थेंक्यू बोला था फिर काफी सोचने के बाद लिवाई फैसला लेता है कि वो आर्मिन को बचाएगा ना कि एर्विन को कुछ देर बाद बेर्थॉल्ट को होश आता है और तभी एक माइंडलेस टाइटन जो कि आर्मिन है बेर्थॉल्ट को उठा कर खाने लगता है बेर्थॉल्ट गिडगिडाते हुए कहता है कि दोस्तो मेरी मदद करो लेकिन आर्मिन बेर्थॉल्ट को खा जाता है और बेर्थॉल्ट की मौत हो जाती है इधर फ्लॉच लिवाई से पूछता है कि आ एर्विन को आराम करने दिया जाए लिवाई एर्विन से माफी मांगते हुए कहता है कि मैंने तुमसे वादा किया था कि मैं बीस्ट टाइटन को मार दूँगा लेकिन उसे पूरा करने में थोड़ा समय और लगेगा फिर हाँ जी एर्विन को चेक करने के बाद बताती है कि एर्विन की डेथ हो गई है वहीं इधर बेर्थॉल्ट को खाने के बाद आर्मिन अपनी टाइटन बॉड़ी से बाहर निकलता है उसका शरीर पूरी तरह से ठीक हो गया था आर्मिन को देख उसके दोस्त खुशी से रोने लगते हैं और ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है दोस्तों अब बात करते हैं कि लिवाई ने एर्विन को छोड़ कर आर्मिन को क्यों चुना ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जिने इस बात में कनफ्यूजन होगा अब वैसे तो कई रीजन्स हैं जिनकी वज़े से लिवाई ने एर्विन को नहीं चुना उन मेंसे एक रीजन मैं आपको बताता हूँ दोस्तो हम जानते हैं कि एर्विन भले ही कितना भी ग्रेट लीडर हो लेकिन वो एक सेलफिश इंसान है एर्विन बेस्मेंट तक पहुँचने के लिए इंसानियत को भी खत्रे में डालने को तयार था वहीं अगर आर्मिन की बात की जाए तो उसने इंसानियत को बचाने के लिए अपनी जिन्दगी और अपने सपने दोनों को कुर्बान कर दिया जिससे पता चलता है कि इंसानियत के लिए आर्मिन ही एक बहतर चोईस थी और शायद इसी लिए लिए लिवाई ने आर्मिन को चुना वैसे ये मुझे लगता है इस पर आपके क्या विचार हैं? कॉमेंट करके जरूर बताईए और ये भी कि एर्मिन बेटर है या आर्मिन? इस एपिसोड के मेड इंफो कार्ड में कुछ खास नहीं है हमें इस टाइटन इंग्जेक्शन के बारे में ही जानकारी दी गई है जिसके बारे में हम एपिसोड में सब कुछ पहले से ही जान चुके हैं तो दोस्तों आज के एपिसोड में हमने दो इंपोर्टेंट केरेक्टर्स को खो दिया है एक बेर्थॉल्ट और दूसरा कमांडर एर्विन तो दोस्तों अगला एपिसोड बेहद खास होने वाला है क्योंकि उसमें हमें बेस्मेंट के रास के बारे में पता चलेगा ये रास इतना बड़ा है कि ये पूरे अटेक और टाइटन वर्ल्ड को ही बदल कर रख देगा तो दोस्तों अगले एपिसोड को बिल्कुल भी मिस मत करना वीडियो अच्छा लगा है तो क्या करना है पता है न आपको लाइक, कॉमेंट, शेर सब्सक्राइब नहीं किया है तो करो न ताकि ऐसे शांदार वीडियो आपसे मिस ना हो सके चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले एपिसोड में शुक्रिया